क्लाइंट आपके पास आता है और कहता है कि मुझे हेयर कलर और स्मूथनिंग कराना है सेम डे पे, तो क्या ये पॉसिबल है? और है पॉसिबल तो किन किन सिचुएशन में है, और जहाँ पॉसिबल नहीं है वहाँ पे आप क्या कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में यही हम थ्योरिकल एंड डिटेल में समझेंगे, इसलिए आप इस वीडियो के साथ बने रहना। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ऐसे ही सलून एजुकेशन रिलेटेड वीडियो देखने के लिए। अब शुरू करते हैं आज की video. I am Tuniyal and welcome to hair dresser zone. अब क्लाइंट आपके पास आ गया है हेयर कलर और स्मूथनिंग कराने, तो देखो हो सकता है कि क्लाइंट जो कलर कराना आया है वो ग्लोबल विद स्मूथनिंग कराना आया हो या फिर global plus highlight with smoothening कराने आया हो। तो दोनों ही सिचुएशन में सबसे पहला जो आपको सजेशन दिया जाता है वो ये है कि आपको पहले स्मूथनिंग करनी है। अब ऐसा इसलिए कि अगर आप पहले कलर डिपॉजिट कर देते हैं तो कलर में होते हैं आर्टिफिशियल पिगमेंट, वो आर्टिफिशियल पिगमेंट अगर आप पहले डिपॉजिट कर देते हैं और बाद में स्मूथनिंग करते हैं तो स्मूथनिंग में होते हैं बहुत ही हार्श केमिकल अमोनियम थायोग्लाइकोलाइट। फिर जो आप न्यूट्रलाइजर यूज़ करते हो उसमें होता है हाइड्रोजन पेरोक्साइड। तो ये आर्टिफिशियल पिगमेंट को रिमूव कर सकते हैं, कलर को फेड आउट कर सकते हैं। तो इसलिए सबसे पहला जो सजेशन है वो यही है कि आप पहले स्मूथनिंग करें, फिर उसके दो तीन हफ्ते बाद या फिर एक हफ्ते बाद अगर क्लाइंट को बहुत जल्दी है तो एक हफ्ते बाद उसमें कोई दूसरा कलर कर सकते हैं। पर जैसा मैंने आपको बताया कि आप हेयर कलर और स्मूथनिंग साथ में कर सकते हैं, उसका क्राइटेरिया थोड़ा चेंज हो जाता है, आपको अंडरटोन को समझना होगा और वही अंडरटोन हम आगे की वीडियो में समझेंगे। और अगर आप ये अंडरटोन को समझ लेते हो तो आप हेयर कलर और स्मूथनिंग साथ में कर सकते हो। सारी सिचुएशन में नहीं कर सकते कि कलर भी कर दें और स्मूथनिंग भी कर दें, ऐसा नहीं हो पाता पॉसिबल, पर कई जगह आप स्मूथनिंग और हेयर कलर साथ में कर सकते हैं। स्मूथनिंग और हेयर कलर अगर आपको करना है साथ में तो सबसे पहले आपको करना होगा हेयर कलर। कौन सा हेयर कलर इस्तेमाल कर सकते हैं कि आप हेयर कलर भी कर दें, उसके बाद स्मूथनिंग भी कर दो, कलर फेड आउट भी ना हो। तो देखो एक से लेके पाँच तक का कोई भी बेस किसी भी रिफ्लेक्शन के साथ आप इस्तेमाल कर सकते हो। एग्जाम्पल के लिए four point something, five point something, ये जो कलर होते हैं इनमें अमोनिया की, पीपीडी की इंटेंसिटी काफ़ी हाई होती है और इनको आप करोगे भी एक से लेके पाँच नंबर तक के बेस पे, और एक से लेके पाँच नंबर तक का जो बेस होता है इनका अंडरटोन डार्कर साइड में होता है। और यहाँ पे जो कलर डिपॉजिट करते हैं वो भी ट्वेंटी या फिर मैक्सिमम थर्टी वॉल्यूम से करते हैं। जितना लेस डेवलपर होगा, मतलब हाइड्रोजन पेरोक्साइड जितना लेस होगा वो कलर को डीपली डिपॉजिट करेगा। तो आप एक से लेके पाँच नंबर तक के बेस पे कोई भी रिफ्लेक्शन लेके पहले कलर कर सकते हैं, फिर बाद में स्मूथनिंग कर सकते हैं। यहाँ पे कलर फेड आउट मिनिमम होगा, ना के बराबर होगा। पर अब बात आ जाती है कि आपका क्लाइंट मांग ही छः सात नंबर का बेस रहा है, उस पर कोई रिफ्लेक्शन मांग रहा है, तो वहाँ पे आप पहले कलर और स्मूथनिंग कैसे करेंगे। जब छः सात नंबर तक हेयर कलर को हम डिपॉजिट कर देते हैं तो उसका जो अंडरटोन होता है वो थोड़ा वार्म होता है, ऑरेंज, येलो ऑरेंज। छः सात नंबर पे कोई कलर डिपॉजिट किया हुआ है और उसके ऊपर अगर आप स्मूथनिंग कर दो तो देखो बहुत ज़्यादा चांसेस है कि कलर फेड आउट होगा, और होता ही है कलर फेड आउट। पर अगर आपको छः सात लिफ्टिंग पे कोई कलर डिपॉजिट करना है और फिर स्मूथनिंग भी करनी है तो आपको ध्यान रखना होगा कलर ट्यूब का।
यहाँ पे जो हमारा अंडरटोन है वार्म है, तो आपको कलर ट्यूब जो लेनी है वो कूल कलर ट्यूब लेनी होगी। अब होता क्या है कि जब भी हम दो कलर ट्यूब को मिक्स करते हैं आपस में और कलर देना चाहते हैं क्लाइंट को, तो हम दो सेम वार्म कलर को मिक्स करते हैं या फिर दो सेम कूल कलर को मिक्स करते हैं। पर अगर आपने एक कूल कलर और एक वार्म कलर लिया है और उसे आपस में मिक्स कर रहे हैं तो वो न्यूट्रलाइज होता है। तो यहाँ पे वही फॉर्मूला लग रहा है आपका, हमारा अंडरटोन वार्म है तो आपको जो कलर ट्यूब लेनी है वो कूल कलर ट्यूब लेनी है। ऐसा नहीं है कि अगर आपने कलर कर दिया तो वो फेड आउट नहीं होगा, होगा colour fade out, minimum colour fade out होगा, पर आपका अंडरटोन और कूल कलर जो आपस में मिक्स हुआ है वो कलर को न्यूट्रलाइज करके भी एक ब्राउन फैमिली का कलर बनाएंगे। तो इस तरह से आप कलर कर सकते हैं। ये सिचुएशन मैं तब के लिए बता रहा हूँ जब क्लाइंट आपका कह रहा है कि मुझे सेम डे ही कलर और स्मूथनिंग करानी है। देखो मैं आपको सजेस्ट नहीं करूँगा कि अगर आपका क्लाइंट बोल रहा है कि मुझे आठ नंबर का या फिर आठ से लेकर दस नंबर तक का कोई बेस कलर चाहिए स्मूथनिंग के साथ, और वो भी सेम डे पे, तो यहाँ पे मैं आपको सजेस्ट नहीं करूँगा कि आप सेम डे पे ही उसे स्मूथनिंग और कलर करके दें। आप पहले स्मूथनिंग करें, उसके दो तीन हफ्ते बाद उनके हेयर पे कलर डिपॉजिट करें। आप ऐसा इसलिए कि अगर आप सेम डे पे करते हो तो देखो कलर तो ख़राब होगा ही होगा, स्मूथनिंग से हेयर भी डैमेज हो सकते हैं। और हाँ, अगर आप चाहते हो कि मैं आपका सैलून विजिट करूं, आपको थ्योरिकली या प्रैक्टिकली कुछ चीज़ समझाऊं, तो मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज जरूर करना। I will be happy to visit your salon. अब मिलते हैं नेक्स्ट वीक इसी चैनल पे किसी और सैलून एंड hair education से रिलेटेड वीडियो के साथ। बाय।